हाय, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Offer Letter मिलने के बाद क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं और क्या-क्या चीज़ें करनी है। इलेक्ट्रॉनिक्स के पर्सपेक्टिव से बताऊंगा, जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रॉनिक्स जो भी अभी 22 को ज्वाइन करने वाले, 22 को I guess सबका है ज्वाइनिंग। तो Offer Letter के लिए पहले तो बधाई हो भाई। Offer Letter कई लोग बहुत टाइम से मेरे को मेल कर रहे थे कि कब आएगा कब आएगा, तो आ गया होगा होपफुली सबको, और जिनका बचा हुआ है उनको आ, आने वाला होगा, अल्फ़ाबेटिकली आ रहा है। तो मेरे टाइम में अल्फ़ाबेटिकली नहीं आया था, एक साथ एक ही दिन पे सबको आ गया था। अभी इसमें कुछ कुछ आ, काम के पॉइंट्स मैं बता देता हूँ, कुछ भी काम का लगे आपको अपनी तरफ से तो ले लीजिएगा, नहीं तो इग्नोर कर दीजिएगा, है ना। ये जनरलाइज्ड वे में थोड़ा बताऊँगा ताकि कभी फ्यूचर में और कोई भी रिफ़र करे तो काम आ जाए उसके। तो पहली जो चीज़ है वो मैं बताऊँगा वो है पोस्टिंग से रिलेटेड। जो भी आपके स्टेशन लिखे होंगे, मतलब कि एयरपोर्ट लिखा होगा आपके Offer Letter में, आपको वहाँ ज्वाइन करना होगा, रिपोर्ट करना होगा, ऐसा लिखा होगा। और अगला सी ए टी सी में कुछ लोगों को बुलाया गया होगा। तो जो भी लोग एयरपोर्ट में ज्वाइन कर रहे हैं वहाँ जाएंगे, एब इनिशियो वगैरह होगा, मतलब इनिशियल ट्रेनिंग होगी आपकी, और वो हम लोगों की एक डेढ़ मंथ की ही थी, पर आप लोगों की शायद एटीन वीक्स की है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। अब उसमें कैसा करिकुलम डिज़ाइन होगा वो मुझे तो उतना आइडिया नहीं है, सीनियर्स को आइडिया है। आ, तो वो आपका एयरपोर्ट में होगा, जो लोगों को एयरपोर्ट बुलाया जा रहा है, और सी ए टी सी जिनको बुलाया जा रहा है उनका सी ए टी सी में होगा। फिर उसके बाद ऐसा है कि आपकी पोस्टिंग आएगी ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद, पर मान के चलिए जहां आपको बुलाया गया है अभी वही मोस्ट प्रोबेबली आपकी पोस्टिंग लोकेशन होगी दो तीन साल तक। ऑफिशियली तो ऐसा लिखा होता है कि दो साल तक होती है, तीन साल या उससे अबव भी जा सकती है, आपको एक ही जगह रहना पड़े, जहाँ बुलाया जा रहा है वहीं रहना पड़े। ये अनऑफिशियल है, ऊपर ऊपर की बात है, समझ के चलिए, मतलब ऑन पेपर नहीं है। ऑन पेपर तब बोलते हैं जब एक ऑफिशियल ऑर्डर आएगा जिसमें आपका नाम लिखा रहेगा और उसके सामने पोस्टिंग लोकेशन लिखी रहेगी। जब तक ऐसी रिटर्न में चीज़ें ना मिले ना, तब तक आपको ऐसे भरोसा मत करिएगा किसी भी बात पे। लिखित में इंपॉर्टेंट होता है ये, जब जॉब लाइफ शुरू कर रहे हैं आप तो इम्पॉर्टेंट है। तो कभी भी कोई डिसीजन लेंगे अगर फ्यूचर में आप अपना जॉब टाइम में या ड्यूरेशन में, तो एक लिखित में कहीं देख के ही डिसाइड करिएगा चीज़ें, ठीक है। तो बाद में जब ख़त्म होगा, कुछ लोगों की एब एब इनिशियो के बाद भी आ सकती है या फिर पूरी ट्रेनिंग ख़त्म होने के बाद आ सकती है। मोस्टली जिनको जो एयरपोर्ट मिला वहीं रहेंगे, या तो दो चार चीज़ें चेंज होंगी, दो चार लोग चेंज हो सकते हैं, ऐसा नहीं है एग्जैक्टली नाइन्टी परसेंट समझ के चलिए वही है। जो लोग सी ए टी सी ज्वाइन करें हैं, सी ए टी सी के बाद कंप्लीट करने के बाद आपकी पोस्टिंग आएगी, तो उसके लिए रेडी रहें आप लोग, अलग-अलग टाइम पे आ सकती है आप लोगों की पोस्टिंग, और कहीं भी भेजा जा सकता है। वैसे तो बड़े स्टेशन में ही मोस्टली चांसेस है। कुछ लोगों को हैदराबाद मिला है, कुछ लोगों को जैसे बेंगलोर भी मिला है, हम लोग के टाइम पे नहीं था। ज़्यादातर लोगों को चेन्नई वगैरह मिला था या केरला के कुछ स्टेशंस मिले थे साउथ वालों को।
और नॉर्थ में दिल्ली वगैरह और ईस्ट में कोलकाता वगैरह ऐसे, और यहाँ पर तो मुंबई, है ना। तो ये स्ट्रक्चर होगा। और ट्रेनिंग का ड्यूरेशन भी कुछ आगे पीछे हो सकता है कि आप पूरा ट्रेनिंग या तो फिर एयरपोर्ट में ही करें, कुछ पार्ट ऑफ ट्रेनिंग आपका एयरपोर्ट में रहेगा और बाकी का पार्ट सी ए टी सी जाके करें, ऐसा भी हो सकता है। मेरे टाइम पे ऐसा था कि एक डेढ़ महीने का एब इनिशियो हुआ था, फिर उसके बाद हम सी ए टी सी गए थे और वहाँ पर तीन महीने का क्वालिफिकेशन ट्रेनिंग कोर्स हुआ था। वो ख़त्म होने के बाद ही पोस्टिंग मिली थी कुछ लोगों को, लेकिन हम लोग जो थे एब इनिशियो करने के बाद ही पोस्टिंग मिल गई थी हमको, तो हम यहीं कंज्यूम हो गए थे मुंबई में, ठीक है। तो मेरा स्टार्टिंग ही मुंबई में हुआ और यहीं पे कंज्यूम हो गया। बस मैं सी ए टी सी गया था क्वालिफिकेशन ट्रेनिंग कोर्स करने, ठीक है। तो ऐसा टाइप का स्ट्रक्चर आपका भी हो सकता है, तो उसके लिए मेंटली प्रिपेयर्ड रहें। दूसरा ऐसा है कि एक्सटेंशन को रिलेटेड काफ़ी लोग बोल रहे हैं, तो एक्सटेंशन का ऐसा है कि जिस मेल से आपको Offer Letter मिला है उसी मेल में आप लिख के दे दीजिए, अगर पॉसिबल होगा तो वो दे देंगे। ये ऑफिशियल नहीं है, मैं बस अपनी तरफ से बोल रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है ऐसा मिल ही जाएगा। क्या पता ज़्यादातर लोग अगर इंटरेस्टेड हों एक्सटेंशन लेने में तो मे बी सबको मिल जाए एक्सटेंशन, ठीक है। वेरियस रीजंस हो सकते हैं, कोई कुछ लोग जॉब कर रहे हैं तो उनको एक्सटेंशन चाहिए। भाई कोशिश करिए कि आप एक डेढ़ महीने की नोटिस पीरियड सर्व करके आ जाएं और कुछ भी पुराना कंपनी का लेके ना आए, जैसे कुछ बॉन्ड हो सकता है या फिर आपको तकलीफ़ हो रही है वहाँ से रिलीफ वगैरह नहीं हो पाए हैं अच्छे से, तो ऐसा बोल रहा हूँ। बोल कहने का मतलब ये है कि आप स्टार्ट कर रहे हैं एक नया लाइफ, तो स्टार्ट करिए फ्रेशली एकदम, पुराना बर्डन कैरी मत करिए। Same goes for M Tech वालों के लिए भी। अगर मान लीजिए आप एम टेक वगैरह कर रहे हैं, थीसिस प्रेजेंटेशन या फिर फाइनल फाइनल स्टेज में है, थोड़ा आपका काम चल रहा है प्रोजेक्ट का, रात दिन लग जाओ भाई, फटाफट निपटा लो और एक नई स्टार्ट लो एकदम से, है ना। रात भर काम करने का लगा तो लैब जाके कर लो, प्रेजेंटेशन मांग रहे हैं तो प्रेजेंटेशन वगैरह सब दे लो, एक्स्ट्रा काम भी अगर बोल रहे हैं प्रॉफ तो वो भी कर लो, कैसे भी करके ख़त्म कर लो ज्वाइनिंग से पहले अगर हो पाता है तो। वैसे इतनी जल्दी तो नहीं आना चाहिए था ज्वाइनिंग आप लोगों का रिपोर्टिंग। मेरे केस में मेरे को एक डेढ़ महीना मिला था, तो अब अनसर्टेनिटी तो रहती है, ये तो पहला इनकाउंटर है, ऐसे और भी इनकाउंटर्स होता हो सकते हैं आपको बाद में पूरी सर्विस में, ठीक है। तो मेंटली थोड़ा रेडी रहें ऐसे। और जितना भी टाइम मिला है आप उसमें अपना डॉक्यूमेंट्स तो बनवा ही लें, पाँच दस दिन लगते हैं मेडिकल बॉन्ड वगैरह बनने में, तो वो सारी चीज़ों का ध्यान रखें, फटाफट जितना हो सके कर लीजिए। ताम झाम रहता है कोर्ट कचहरी में, वो सब नोटरी वगैरह के पास जाना पड़ेगा बॉन्ड के लिए। मेडिकल के लिए आपको ऑफिसर्स मिले ना मिले साइन करने के लिए, मेंबर और चेयरमैन का साइन चाहिए होता है। तो दो मेंबर बड़े-बड़े रहेंगे, एक बोर्ड रहती है एक्चुअली हॉस्पिटल की, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की, बोर्ड में कुछ मेंबर्स रहेंगे, वो बड़े-बड़े ऑफिसर्स रहेंगे, और फिर एक चेयरमैन होंगे जो और बड़े ऑफिसर होंगे, <laughs> ऐसा समझ के चलिए। तो उनका सील और साइन लग सकता है।
और मेंबर के साइन बस लगेंगे। मेरे टाइम में ऐसा था, अच्छे से पढ़ लेना अपना Offer Letter, बहुत सारी चीज़ें लिखी रहती हैं उसमें, बहुत सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। प्रोबेशन वगैरह होगा दो साल का, वो सब तो देख ही लेंगे आप। तो एक्सटेंशन का वही कहना चाह रहा हूँ मैं कि पॉसिबल होगा तो मिल जाएगा, उसी मेल में रिवर्ट कर देना, नहीं होगा तो भाई अब कुछ नहीं कर सकते। जितना हो सके काम रफा दफा करके अपना पुराना जो भी है प्रेशर लेके थोड़ा काम कंप्लीट करके नई ज़िंदगी यहाँ से फ्रेश स्टार्ट करिए, है ना। बर्डन कैरी करना अवॉइड करिए, कोशिश करिए। फिर उसके बाद ट्रेनिंग्स वगैरह का तो मैं बता ही दिया आप लोग को आ, किस फेज़ में ये ट्रेनिंग होगी और कैसे पोस्टिंग मिलेगी, आ, उसका आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद टीए और अकोमोडेशन का बता देता हूँ। जैसे ट्रैवलिंग अलाउंस मिलेगा कि नहीं आने जाने का, तो मेरे टाइम पे तो नहीं था। अगर आप लोग को मिल रहा होगा तो मे भी कुछ लोग सोच रहे होंगे कि फ़्लाइट से आ सकते हैं क्या अपन, तो उसके रिगार्डिंग आपके Offer Letter में ही लिखा होगा कि प्रोवाइड करेंगे नहीं ट्रैवलिंग अलाउंस। इसके अलावा एकोमोडेशन की बात है अगर, तो एकोमोडेशन आपको मिल जाएगा अभी फ़िलहाल तो। आ, ऐसा मतलब हम लोग के टाइम पे हुआ था, गेस्ट हाउस या तो कुछ तो फैसिलिटी अवेलेबल कर देंगे आपके लिए पूरे ट्रेनिंग ड्यूरेशन के लिए। फिर उसके बाद ट्रेनिंग के बाद क्या होता है, जब वापस आते हैं आप अपने पोस्टिंग लोकेशन पे, तो वहाँ एक महीने के लिए कुछ अकोमोडेशन दे देंगे, उतने में आप अपना घर ढूंढ लो, बस जाओ और फिर उसके बाद आपका रेगुलर लाइफ चालू हो जाएगा, है ना। तो इस टाइप से मतलब खाने का तो नहीं मिलता लेकिन रहने का मिल जाता है। खाने का कुछ जगह पे मिल सकता है, कुछ स्टेशन पे, कुछ स्टेशन पे नहीं मिल सकता। मुंबई में मुझे तो नहीं मिला था खाने का, हम लोग खुद अरेंज करते थे, कुछ ऐसा मेस वाली फैसिलिटी नहीं थी। गेस्ट हाउस मिल गया था रहने के लिए। मैं इस पर वीडियो भी बनाया हूँ पहले, जॉब एनिवर्सरी वाले वीडियो में देख सकते हो आप। तो अलग अलग जगह अलग अलग मिलेगा रहने खाने का, तो कंपैरिजन मत करना ऐसे, जो मिल रहा है वो वही ले सकते हैं, या तो फिर आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं यहाँ पे, पर मोस्टली आपको ठीक ही मिलेगा रहने लायक, है ना। तो अकोमोडेशन से रिलेटेड ये था, खाने का थोड़ा अरेंज करना पड़ सकता है। और ट्रैवलिंग अलाउंस का आप देख लेना, Offer Letter में लिखा होगा, फ़्लाइट का रिम्बर्स करेंगे या ट्रेन का रिम्बर्स करेंगे, शायद फ़्लाइट का कर सकते हैं वो, कि अपना सामान लेके आ रहे हो फ़्लाइट से तो तो भी मतलब रिम्बर्स हो जाए, ठीक है। फिर उसके बाद सैलरी का बता देता हूँ। सैलरी ऐसा है कि दो महीने में आएगी आपके। पहला जो इनिशियल फेज़ होता है, पहला मंथ जो होगा उसमें सैलरी <laughs> नहीं आएगी, तो अब क्योंकि आपका डिटेल्स वगैरह चढ़ता है पूरा, मतलब वेबसाइट पे भी चढ़ेगा, आपके अकाउंट वगैरह सब बनेंगे, आपका ईमेल वगैरह बनेगा, तो वो सब चीज़ें टाइम लेती है सबके लिए, तो एक महीने तो उसी में जाएंगे। और दूसरा जो मंथ होगा उसके एंड में आपको सैलरी आ जाएगी, दो मंथ की एक साथ आएगी। और ऐसा हर साल होते आया था, तो हम लोग के भी टाइम में ऐसे ही हुआ था कि दूसरे मंथ पे पूरी दो मंथ की एक साथ सैलरी आई थी।
और सैलरी जो है मंथ के लास्ट वर्किंग डे में आती है, हमेशा क्रेडिट हो जाती है, चाहे कुछ भी हो, जो लास्ट वर्किंग डे होगा उसी दिन सैलरी क्रेडिट होती है। तो थोड़ा कैश रखे रहना अपने पास ताकि कोई दिक्कत ना आए एक दो महीने तक। फिर जब सैलरी आने लग जाएगी तो रेगुलर हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा आपका, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। फिर एमटेक और जॉब का तो मैं बताया ही आप लोगों को, काफ़ी लोगों को आ, मतलब एमटेक रिलेटेड आ रहा है कि आगे पीछे हो रहा है थोड़ा, तो लास्ट लास्ट का फेज़ होगा, कोर्सेज तो आप पूरे कंप्लीट कर ही चुके होंगे, प्रोजेक्ट्स का काम चल रहा होगा, भाई जितना हो सकता है फटाफट निपटा लो। और जॉब का तो मोस्टली नोटिस पीरियड ही होगा, तो भाई लग लग के अपने बॉस लोगों के पीछे भाई कैसे भी ख़त्म कर लो। एक डेढ़ महीना सर्व करने का ऐसा भी नहीं बोल सकते, अब दस पंद्रह दिन में ही आ रही है ज्वाइनिंग तो क्या कर सकते हो आप अब, तो उतना सर्व करके बोल दीजिए कि भाई कैसे भी रिलीफ दे दे, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो भी लगता है आपको ले लीजिए आप, मतलब ख़त्म कर लीजिए जो भी पुराना पीछे है बैकलॉग। तो यही था। आ, इसके अलावा और तो कुछ ऐसे कॉमन क्वेरीज जैसे बहुत लोगों की आती है कि आ, मतलब हम लोग आ, कैसे करें कि चूज़ करना है एमटेक और पीएसयू वगैरह में, ऐसा आ, कई लोगों को डाउट है, कुछ लोगों का जॉब छोड़ना है कि नहीं छोड़ना है, कुछ के पास मल्टीपल ऑफर्स हैं। तो ये तो कम्प्लीटली आपका डिसीजन है, उसमें आ, मैं तो बहुत मतलब ज़्यादा ही ज्ञान दे सकता हूँ, पर आ, आपके काम आएगा कि नहीं आएगा वैसी वाली बात है। और मैं सोच रहा था कि अलग से पूरा Playlist बनाऊँ इन सब चीज़ के लिए, मतलब एक वीडियो में बात करना बहुत मुश्किल है। आ, मैं सोचा हूँ धीरे धीरे करके बताऊँगा, अभी तो फ़िलहाल ऐसे हेल्प नहीं कर पाऊँगा कि एम टेक करूँ या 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 जॉब जॉब लूँ या पीएचडी करूँ, आईआईटी छोड़ूँ कि नहीं छोड़ूँ, ये सारी चीज़ें के एकदम डिस्क्रीट आंसर नहीं दे पाऊँगा, कि डिजिटल आंसर नहीं दे पाऊँगा, ऐसा बोलना चाहिए वो ज़ीरो या वन में। आप ही को डिसाइड करना है, आपसे अगर हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है काम, ये सब चीज़ें देखिए, पढ़ाई हो पा रही है कि नहीं आईआईटी में, आगे आपको फ्यूचर दिख रहा है कि नहीं, कर पाओगे कि नहीं, जॉब जो करंट जॉब है वो कर पा रहे हो कि नहीं, अगर आप कोई स्केप रूट देख रहे हो कि भाई कहीं हो जाए मेरा तो मैं निकलूँ इस जगह से, ऐसा कुछ देख रहे हो तो भाई ये बहुत अच्छा मौका है आपके पास। आ, मुश्किल होती है क्योंकि आ, कई सारी जगहों में, आ, तो ये सही टाइम है। और फिर इसके बाद आगे क्या करना है आप वैसा देख सकते हो यहाँ पर आने के बाद। तो धीरे धीरे मैं सोचा हूँ, धीरे धीरे कुछ कुछ मेरे दिमाग में आइडियाज़ हैं उससे रिलेटेड बनाऊँगा, पर फ़िलहाल तो इतना ही <laughs> मदद समझ के चलिए कर रहा हूँ। तो चूज़ वाइजली, अभी भी आपके पास दस पंद्रह दिन है, एक बार घुस गए यहाँ पर तो फिर आप बॉन्ड में बंधेंगे, क्योंकि सबसे पहली चीज़, और बॉन्ड अच्छा खासा रहता है, तो सैलरी पूरी सेव कर कर के रखनी पड़ेगी अगर आपको निकलना है तो। मैं खुद अभी बॉन्ड पे हूँ, एक साल और है मेरे को बॉन्ड से रिलीव होने के लिए, तो ऐसे स्विच करना ईजी नहीं होगा एकदम कहीं भी यहाँ के बाद, तो आराम से अभी टाइम है आपके पास एक बार, क्योंकि डॉक्यूमेंट सबमिट होगा अभी बाईस को जब ज्वाइन करेंगे तो थोड़ा मतलब आ, आ, उस पर बंद जाएंगे आप। तो ऐसा नहीं बोल सकते कि काम नहीं पसंद आ रहा मेरे को जाना है ऐसे, मतलब बच्चों टाइप नहीं कर सकते आप, थोड़ा आप प्रोफेशनल हो जाएंगे, ठीक है। तो होपफुली आप लोगों को जम गया होगा जो भी है। अगर आपको कोई और डाउट है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख देना, और अगर पर्सनली कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मेरा मेल आईडी मेरे about section channel description section में कहीं तो लिखा हुआ है, वहाँ से देख के मेरे को मेल कर दीजिएगा, अपन बात कर लेंगे, ठीक है, कोई भी इशू होगा तो। यही था, अगले वीडियो में मिलते हैं फिर, बाय बाय।